कुमार, जब किसी चीज की अति हो जाती है तो फिर जनता रिएक्ट करने लगती है, लोग बाग रिएक्ट करने लगते हैं। उसी का एग्जाम्पल इस वक्त दिखाई दे रहा है। जहां जहां भारतीय जनता पार्टी के नेता या उनकी प्रचार गाड़ी या उनके पोस्टर जनता देख रही है तो जनता के अंदर गुस्सा आ जा रहा है। गुस्सा वो भी सातवें आसमान पर। एक गुस्सा होता है, एक महा वाला गुस्सा होता है, वो गुस्सा जनता के अंदर है। इसीलिए जनता लठ लेकर आ रही है और उनके पोस्टरों को तोड़ रही है, उनकी गाड़ियों को तोड़ रही है। जी हां, सही सुन रहे हैं आप। अब जो है जनता ने मन बना लिया है इनको बाहर भेजने का। हम दो खबर आपको दिखाएंगे, वो दोनों खबर में साफ तौर पर दिखे किस तरह से पहले खबर में पोस्टर बैनर को तोड़ ताड़ दिया है, नेस्ता नाबूद कर दिया है जनता ने, और दूसरे वीडियो में दिखाएंगे आपको कि किस कदर जनता ने प्रचार गाड़ी पर डंडे बरसाने शुरू कर दिए। तो आप अंत तक बने रहिएगा। सबसे पहले हम बात करेंगे पोस्टरों की जो नेस्ता नाबूद कर दिए गए हैं जनता की तरफ से। अभी आपको हमने हाल फिलहाल में खबर दिखाई थी कि स्मृति ईरानी के पोस्टर को जनता ने फाड़ दिया था और जमीन पर दे मारा था। उसके बाद अब बलिया में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और शिवराज सिंह चौहान आने वाले थे, वहां भी जनता ने उन पोस्टरों को नेस्ता नाबूद कर दिया है, तहस नहस कर दिया है। ये पड़े हुए पोस्टर जो आप तस्वीरों में देख रहे हैं, ये दरअसल जनता का गुस्सा है जो इन्होंने धोखा किया है पिछले पांच सालों में, उसी का जनता रिएक्ट कर रही है। फुल स्क्रीन पर आप देखिए इस पोस्टर में कैसे सड़क पर पोस्टर पड़ा हुआ है, कैसे जो है सिकुड़ा मुकड़ा पोस्टर है, जनता ने तोड़ ताड़ दिया है, लठ लेकर जनता सामने आ गई है। दूसरी फोटो आप देखिए, इसे लोग बाग देखिए फाड़ रहे हैं पोस्टरों को, गिरा हुआ है पोस्टर। मतलब इतना गुस्सा आपने कभी नहीं देखा होगा। यह गुस्सा दर्शा रहा है कि जनता के बीच भारतीय जनता पार्टी की पैठ क्या है, जनता के बीच भारतीय जनता पार्टी को लेकर गुस्सा कितना है, मोदी जी को लेकर गुस्सा कितना है। देखिए शैलेंद्र यादव हैं, इस फोटो को ट्वीट करते लिखते हैं, कल बलिया की जनता ने भाजपा के जन आशीर्वाद रैली को दिया जन जन आशीर्वाद, अब यूपी में खदेड़ा होबे, बंगाल में खेला होबे, यूपी में खदेड़ा होबे हो रहा है। शायद यही वजह है कि हर जगह से ऐसी तस्वीरें आ रही हैं। देर न करते हुए दूसरी आपको हम वीडियो दिखा देते हैं, जिस वीडियो में आ, साफ तौर पर आप देख सकते हैं कैसे जनता गुस्से में है और पोस्टर को जो ये रथ यात्रा वाली रथ बनाया था, गाड़ी वाड़ी बाकायदे सजाई थी, बड़ा पैसा खर्च किया होगा बीजेपी ने, उस पर जनता लठ बरसाना शुरू कर देती है। ये वीडियो पहले आप देख लीजिए, आप खुद समझ जाएंगे कि जनता के बीच गुस्सा कितना ज्यादा है और जनता अब क्या मूड बना चुकी है।
तो देखा आपने 12 सेकंड के इस वीडियो में एक गाड़ी यहाँ से निकलती है, उस गाड़ी पर शिवराज सिंह चौहान का पोस्टर लगा हुआ है और बीजेपी के वहाँ के स्थानीय नेता का फोटो लगा हुआ है और ऊपर छोटे-छोटे में मोदी जी और बाकी अन्य नेताओं को सम्मिलित किया गया है। जनता ने जैसे देखा लट उठा लिया और मारना शुरू किया। आपने वीडियो पूरा देखा कैसे जो है मार मार के भगाया है। अब यह वीडियो ट्वीट किया गया है कई जगहों से। देखिए लिखा है, बागी बलिया में बीजेपी को लाठीचार्ज करके भव्य स्वागत किया गया। कुंवर सिंह चौ-, सिंह चौराहे पर आगमन होते ही जनता खुशी से फूले नहीं समा रही थी। वीरों की धरती, जवानों का देश, बागी है बलिया और उत्तर, उत्तर प्रदेश, ऐसा उस शख्स ने लिखा है, ऐसी लाइन लिखी है राइमिंग मिलाते हुए नीचे कि अब बागी है बलिया और उत्तर प्रदेश। इसीलिए शायद अब जो है भारतीय जनता पार्टी को किनारे करने का पूरा मन बना चुके हैं। एक यही वीडियो अजय राय ने भी ट्वीट किया। अजय राय लिखते हैं कि 30 सेकंड का वीडियो सारे एग्जिट पोल की पोल खोल देगा। बलिया उत्तर प्रदेश के लोग भाजपा की झूठी मार्केटिंग से तंग आ चुके हैं। हैशटैग बीजेपी हटाओ देश बचाओ, हैशटैग बीजेपी किसानों की कातिल, ऐसा लिखा हुआ है। तो आप समझिए कि इतना विरोध तो भाई कहीं देखने को नहीं मिला जितना इन तस्वीरों में साफ तौर पर दिखाई दे रहा है। एक और वीडियो है, वो वीडियो भी हम आपको दिखाना चाहते हैं। 30 सेकंड का यह वीडियो है। इस 30 सेकंड के वीडियो में भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की जो हालत हुई है वो देखने वाली थी। लोगों ने दौड़ा लिया लठ लेके, या इधर दिखाई दिए अब तुम 5 सालों में, बताते हैं तुमको तुम्हारी आशीर्वाद यात्रा, तुम्हारे ये बकलोली पनी। तो साफ तौर पे इस वीडियो में आप देखिए जनता का रोष और जनता कितने गुस्से में। तो देखा आपने, मतलब शुरू हुआ है लाठीचार्ज। ये, ये भी वीडियो ट्वीट करते हुए लिखा जाता है कि बागी बलिया में बीजेपी को लाठीचार्ज करके भव्य स्वागत किया गया। कुंवर सिंह चौराहे पर आगमन होते ही जनता खुशी से फूले नहीं समा रही थी। वही चीज है, वीरों की धरती, जवानों का देश, बागी है बलिया और उत्तर प्रदेश, यही चीज लिखी गई है और पार्ट 1 करके लिखा गया है। तो आप समझिए कि जनता किस मूड में है, जनता जवाब देने के मूड में है। इन्होंने पिछले 5 सालों में कुछ नहीं किया है। अब जनता सवालों का पुलिंदा लेकर इनके सामने आ गई है, पूछ रही है सवाल कि बताओ विकास कहां है। जनता पूछ रही है सवाल किसानों के साथ आपने क्या किया, आय दुगनी हुई कि नहीं हुई, रोजगार को लेकर बेरोजगार सवाल पूछ रहे हैं युवा कि बताओ रोजगार कहां है, साढ़े चार लाख कहां है, दो करोड़ रोजगार, आ गए हो यहां भीख मांगने वोट की, हम आपको बताते हैं। तो ये जनता का वक्त आ चुका है, लोकतंत्र का पर्व आने वाला है, ये जनता का वक्त है और जनता जवाब देने के फुल मोड में है। इसीलिए उसके हाथ में इस वक्त लठ है कि भारतीय जनता पार्टी के नेता अगर दिखाई पड़ गए तो उनका स्वागत कायदे से होगा। आपने देखा था अमेठी में स्मृति ईरानी को लेकर महिलाओं में कितना विरोध था, सीधे सीधे महिलाएं कह रही थी डंडा लेके बैठे हैं, आए तो स्मृति ईरानी दिखाई तो पड़े यहां अमेठी में, डंडा से सूद देंगे। तो अब ये क्यों हो रहा है भाई? इतना विरोध इतिहास में आपने किसी राजनीतिक पार्टी का नहीं देखा होगा। क्यों? क्योंकि मोदी जी सबसे बड़े झूठे हैं। इतना झूठ जनता से बोल दिया है कि वो कर कुछ नहीं पाए, बस झूठ का पुलिंदा बुनते रहे, उसी पे सरकार जरूर बना ले गए, इतना प्रॉफिट उन्होंने कमाया। लेकिन हां, अब जनता भी समझने लगी कि ये किसी के भी नहीं है भैया, किसी के लिए काम नहीं आने वाले हैं, इसीलिए अब जनता जवाब देना शुरू कर चुकी है। तो ये वीडियो आप तो साफ तौर पर देखिए कि इस वीडियो में कैसे जो है शिवराज सिंह जी को पीटा गया है पोस्टर में, माफ कीजिएगा पोस्टर में पीटा गया है, और कैसे जो है दौड़ाया गया है भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को, भगाया गया है, गलियों गलियों भागे, रास्ता नहीं मिल रहा था बेचारों को। तो इन सब पूरे वीडियोस में आपने देखा विरोध कितना ज्यादा था। अब कुछ कमेंट्स भी ले लेते हैं, ट्वीट भी ले लेते हैं कि जनता भाई क्या कुछ कह रही है। लिखते हैं हमारा प्यारा भारत महान, लिखते हैं लगता है जनता अब क्रांति के मूड में है। भारत में भी मिस लीबिया जैसे अत्याचारी सत्ता के खिलाफ जन विरोध के हालात बन रहे हैं, जन विरोधी हालात बन रहे हैं। 2024 तक इंतजार के मूड में नहीं है जनता, राम जाने क्वेश्चन मार्क लगा दिया है कि राम जाने के आगे, आगे क्या होगा। अब क्योंकि जनता जवाब देने के मूड में आ गई है, जब जनता जवाब देना शुरू करती है तो नेताओं की हवा टाइट हो जाती है। अब यही हुआ है। आपने कविता पढ़ी होगी कि सिंहासन खाली करो कि जनता आती है, तो जनता अब मूड बना चुकी है सिंहासन से इनको उखाड़ फेंकने का, इनको बाहर कर देने का, क्योंकि इन्होंने जब जब सत्ता संभाली और जब सत्ता में बैठे तो सिर्फ जनता को धोखे में रखा, झूठ बहुत बोले, काम के नाम पे कुछ नहीं हुआ। शायद इसीलिए अब जनता विरोध कर रही है, इसीलिए ऐसी तस्वीरें निकलकर सामने आ रही कि पोस्टर फाड़े जा रहे हैं स्मृति ईरानी के भी और यहां बलिया में मोदी जी के भी। एक एक पोस्टर को जनता ने फाड़ कर जमीन पर गिरा दिया है। बलिया बागी हो गया है। आप ये लोग बाग वहां के लिख रहे हैं, क्यों लिख रहे हैं? इसलिए क्योंकि वहां पर कुछ किया नहीं इन्होंने, अब वोट मांगने के लिए यात्रा निकाल रहे हैं और यात्रा करके वहां पर चा-, चाहते हैं कि जो है जनता इनको वोट दे दे, इनकी रैली में आ जाए, लेकिन ऐसा होने वाला नहीं है। आपने देखा कि मध्य प्रदेश के सीएम भी, अ, वहां पहुंचने वाले थे और उनकी जो प्रचार गाड़ी थी उसको भी कैसे जनता ने पीटा है, यह आपने तस्वीरों में साफ तौर पर देख लिया है। अब इनका आगे क्या होगा ये तो राम जाने, लेकिन साफ तौर पर यह तस्वीरें बयां कर रही हैं कि अगर कहीं नेता दिखाई पड़ गए तो उनके साथ क्या होगा, जब फोटो से ही जनता इतनी बौखला।